आप देख रहे हैं b news, खबर गांव की हो, खबर शहर की हो, खबर पूरी दुनिया की हो, हम आपको दिखाते हैं हकीकत। तो बने रहिए इस चैनल के साथ।
सब्सक्राइब कीजिए b news channel को और सबसे पहले ताजा खबर जानने के लिए इस बेल आइकन को भी।
सिंह और आप देख रहे हैं b news. आज मैं आया हूं देवरिया जनपद के लबकनी गांव में और आज मेरे साथ प्रत्याशी हैं मनोज कुमार सिंह और इनसे बात करेंगे क्योंकि जिला पंचायत सदस्य के प्रत्याशी हैं और विकास इस समय युवाओं में है कि हमारे जो भी प्रतिनिधि और युवा हो और विकास हो, उनसे जब भी हम बात करना चाहें तब उनसे बात कर सके, जब भी उनसे मिलना चाहें युवा बात कर सके और अपने युवाओं के बीच में स्वयं ये युवा और युवाओं के बीच में अपनी क्या छाप छोड़े हैं, युवा वो इनसे क्या करना चाहते हैं और ये किस तरह के विकास करना चाहते हैं, क्या अपने मोटो बनाकर लोगों के बीच में चुनाव लड़ाई इनसे बात करते हैं, किस तरह के विकास आप करना चाहते हैं।
देखिए, क्षेत्र में तमाम तरह की समस्याएं हैं, मुकदमे हैं, कोर्ट है, कचहरी है, बेवजह कुछ राजनीतिक लोग हैं जो आपस में लोगों को लड़ा देते हैं और थाने की एक समस्या खड़ी कर देते हैं, जिससे उनकी थाने की दलाली चलती है,
हाँ, एक तो बात हर गांव में कभी ना कभी आते थाने मामले जाते रहते हैं लोग।
तो थाने की दलाली करते हैं। और चूँकि मैं छात्र संघ से राजनीति में हूँ, सक्रिय हूँ और मैं साधन सहकारी समिति का भी अध्यक्ष रहा हूँ, न्याय पंचायत लबकनी, और मैं ठेकेदार संघ पीडब्ल्यूडी देवरिया का भी अध्यक्ष हूँ जिले का। और राजनीति में आने का उद्देश्य है सेवा करना। मेरे द्वारा कम से कम एक हज़ार लाशों को फूका गया होगा और सौ माइनॉरिटी के लोगों को जाके कब्रिस्तान में दफनाया भी गया होगा। मेरे द्वारा बिना भेदभाव के हर समाज की सेवा की जाती है। जो लाश फूकने की व्यवस्था नहीं होती उसकी लकड़ी की व्यवस्था, जिस बेटियों की शादी में धन का अभाव होता है उसको धन दे के उसकी, उसका सहयोग। चूँकि राजनीति, जैसे मैं पच्चीस सालों से बहुजन समाज पार्टी की राजनीति करता हूँ और इस नीले झंडे में ही विश्वास रखता हूँ। और मेरा जो घर है, मेरा जो ये मंदिर है, इसको मैंने दान कर दिया है समाज सेवा में। और चौबीस घंटा मेरे यहाँ लोग आते हैं और उनकी समस्याओं का निदान के लिए मैं चौबीस घंटा तत्पर हूँ।
जी, एक राजनीतिक नेता उन्हें कहा जाता है जो लोगों की समस्या को सुन, वही नेता कहा जाता है कि जो एक समूह को नेतृत्व करे और उनके दुख सुख में आगे और उनकी मुश्किलों को हल करे, उन्हें ही नेता कहा जाता है। तो आपकी जो सोच है व्यक्तिगत सही है, लेकिन जो आपने कहा कि आप लाशों की अंतिम संस्कार में भाग चढ़ कर लेते, क्यों ऐसा कभी नहीं देखा गया है कि लोग जब अक्सर इस तरह की घटनाएं होती है तो लोग उनसे दूरी बना लेते हैं, लेकिन आपकी एक काम जो है बहुत सराहनीय ज़िले में। लेकिन जो विकास के मुद्दे, जैसे आपके क्षेत्र में किस तरह की विकास नहीं जो आप करना चाहते हैं?
देखिए, पहला तो मेरा मुद्दा है कि चुनाव जीतने के बाद यहाँ एक चीनी मिल की स्थापना के लिए हम लोग आंदोलन करेंगे। दूसरा, यहाँ जिला पंचायत सदस्य अगर मैं बनता हूँ तो पूर्वांचल राज्य का हम लोगों का सपना है जो पूरा हो, क्योंकि आज भी पूर्वांचल विकास निधि आती है और बहुत मेरे नौजवान गुमराह हैं जिनको पता नहीं है कि एक तरह से ये सरकार पूर्वांचल विकास निधि के नाम से यहाँ की गरीबी का मजाक उड़ाती है, क्योंकि हम संपन्न नहीं हैं और आज अगर राज्य का निर्माण होता है तो हम संपन्न हो जाएंगे। कृषि प्रधान क्षेत्र है ये, पानी बीस फुट पे है, सब कुछ है। नौजवानों का पलायन रोकना है और इनकी तरक्की करनी है, इनको मुख्य धारा से जोड़ना है।
जी, जब हम लोग किसानों की आपने बात की, जब हम लोग आ रहे थे तभी पता चला है कि देवरिया के रुद्रपुर कस्बे में कहीं आग लगी है, गेहूं की फसल है इसमें और पचास एकड़ से ज़्यादा जलने की खबर आ रही है। तो इस तरह की जलने की बात भी प्रशासन से कुछ लोगों को खास कुछ व्यवस्था नहीं दी जाती है। इस समय पता चला है कि एक दमकल की गाड़ी पहुंची, आग बुझाया जा रहा है। लेकिन इस तरह की जब घटना होती है तो किसानों की बहुत आहत होती है, क्योंकि किसान इसी समय की जो मेहनत से गेहूँ उगाते हैं, साल भर उसी से खाते हैं और अपने घर का पालन पोषण करते हैं, लेकिन सरकार इस पर ध्यान नहीं देती है। तो इस पर आप क्या करना चाहिए किसानों के मुद्दे?
कोई भी सरकार हो, यहाँ पहले फायर ब्रिगेड की एक जो सर्विस सेवा है हर थाने में व्यवस्थित स्थापित होनी चाहिए। इसके लिए हम लोग तमाम बार मांग रखें। बिजली विभाग के जे ई ए एक्सियन की तमाम कमियां हैं। आज भी खेतों में दस दस फुट पे बिजली की सप्लाई, आठ आठ फुट पे बिजली की सप्लाई है और जर्जर तार हैं। और हमको लग रहा है आज़ादी के बाद जो लगे हैं पोल, वो आज तक वो पोल हैं, जिसकी वजह से स्पार्किंग होती है तारों में, इस तेज़ हवा में, और खेत जल जाते हैं। यहाँ भी एक बार डेढ़ सौ एकड़ जल गया था। हमारे किसान ऐसे दुखी थे कि कितने घरों में भोजन नहीं बने दो चार दिन। ये सरकार की बहुत बड़ी फेलोर है कि हर जगह कम से कम सर्विस, फायर सर्विस की स्थापना हो, तब जाके किसानों की समस्याओं का ये जो आग की समस्या है, इससे निदान होगा। अभी यहाँ नगरौली में भैंसें जल गई, पांच भैंसें जल गई, प्रशासन का एक माने एक कारिंदा नहीं पहुंच पाया।
जो कि लेखपाल की जिम्मेदारी होती है, कितना नुकसान हुआ है उनको देखा जाए जा जाके।
लेखपाल तो आएगा जलने के बाद ना, उसके पहले तो फायर ब्रिगेड की गाड़ी आनी चाहिए ना, पुलिस के लोग आने चाहिए ना। घटनाएं होती हैं, आज ये पुलिस के लोग दूसरे धंधों में लिप्त हैं। गांव में हर जगह इनके नुमाइंदे, इनके दलाल हैं जो जो इनका उनको पैसे की व्यवस्था में लगे रहते हैं। निष्पक्ष बात सुनने वाला कोई है नहीं। मैं राजनीति में पारदर्शिता के लिए आया हूँ, चूँकि दलाली मेरा जैसे वसूल में ही नहीं है, मेरे ब्लड में नहीं है। निष्पक्ष, चूँकि जो भी छात्र जीवन से राजनीति में आता है वो निर्द्वंद होता है और समाज की सेवा के लिए होता है। उसके जीवन में लेस मात्र भी रिश्वत समावेशित नहीं होती है।
तो हमारी तो जो भी इस क्षेत्र की समस्या है उसके लिए मैं जूझता रहता हूँ। यहाँ दसों गांव में जो भी पंचायत होती है तो लोग कहते हैं नहीं मनोज बाबू को बुलाइए, वह ईमानदारी से बात रखे। हाँ, मेरे साथ भी रहने वाला अगर बेईमान है तो मैं कहता हूँ ये बेईमान है, ये मेरे साथ रहने योग्य नहीं है।
जी, जैसे कि युवाओं की सबसे ज़्यादा मुश्किलें पढ़ाई लिखाई में मतलब बहुत मुश्किल आती है और युवाओं की जो शिक्षा है वो बेहतर होगी तभी हमारे क्षेत्र और हमारे गांव की विकास होगी, हमारे देश की विकास होगी। तो युवाओं के क्षेत्र में मतलब शिक्षा के क्षेत्र में आप क्या करना चाहते हैं?
देखिए, पहले तो प्राथमिक शिक्षा में सुधार होना चाहिए और जैसे दिल्ली का मॉडल है हम लोगों के सामने है, मनीष सिसोदिया जी वहाँ शिक्षा मंत्री हैं, जिसकी वजह से दिल्ली शिक्षा के क्षेत्र में विश्व मानक पे उभर रहा है। हमारे यहाँ जो शिक्षा मंत्री जी हैं उनको ध्यान देना चाहिए और प्राथमिक शिक्षा में माने अमूलचूल परिवर्तन की आवश्यकता है। टाइल्स लग रहे हैं, बाथरूम बन रहे हैं, इससे शिक्षा में सुधार नहीं होगा, क्योंकि विद्यालय नहीं पढ़ता है, बच्चा पढ़ता है। वो एक माहौल, एक एक शिक्षा का माहौल जैसे गुरुकुल व्यवस्था थी उस टाइप की डेवलप करनी पड़ेगी, हमारे शिक्षकों की ट्रेनिंग करानी पड़ेगी। हो सकता है कुछ शिक्षक मेरिट लिस्ट से आ गए हों, अब तो योग्य शिक्षक आ रहे हैं, लेकिन इनका मन नहीं लग रहा है। सरकार रोज इनको पच्चीस से तीन हज़ार रुपये सैलरी देती है, लेकिन फिर भी ये संतुष्ट नहीं है। तो सरकार को ये व्यवस्था लागू करनी पड़ेगी कि जो बच्चा अगर इनके यहाँ पढ़ रहा है और उसका अगर विकास नहीं हो रहा तो उसके लिए जिम्मेदार हो, इनकी सैलरी काटी जाए।
जी, बहुत ऐसा होता है कि लोग अपने बच्चे को प्राइमरी विद्यालय में ना भेजकर, सरकारी विद्यालय में ना भेजकर किसी प्राइवेट विद्यालय में भेज देते। कहीं ना कहीं जो घर के गार्जियन वो भी गाइड नहीं करते हैं, क्योंकि जब हमारा बच्चा सरकारी विद्यालय में जाएगा, हम जाकर अगर टीचर नहीं पढ़ा रहा तो आगे जाकर सरकारी अफसरों से जब हम कंप्लेन करेंगे तभी तो सही होगा।
नहीं, अफसर जो भी है कंप्लेन करेंगे। यहाँ यहाँ होती है लीपा पोती। किसी भी सरकारी सेवा में रहने वाले व्यक्ति को अगर आप सजा देना चाहते हैं, अगर वो उस सजा से बरी होना चाहता है तो उसके लिए एक व्यवस्था उसके पास है, पैसा, वो घूस दे दे, वो बरी हो जाएगा। इसलिए और जब शिक्षक के बच्चे प्राइवेट विद्यालयों में पढ़ रहे हैं, जब हमारे यहाँ I S, I P S, constable से लेके एसपी तक के बच्चे जब प्राइवेट में जाएंगे तो गरीब क्यों नहीं अपना अपने बेटे को प्राइवेट में भेजे? इस, इसके लिए जिम्मेदार तो हमारा सिस्टम है ना।
लेकिन सरकार की तरफ से सारी सेवाएं दी जा रही हैं, वो हर कपड़े से लेकर ड्रेस, जूता, उस खाने पीने की सारी सेवाएं दे रही हैं।
अरे सरकार इन सबों को जोकर बना रही है। सरकार शिक्षित बना दे तो इनकी तरक्की ही हो जाए, फिर इनको ड्रेस देने की क्या जरूरत है। सरकार इनको गोद ले लेना भाई कि अगर ये लड़का पैदा हुआ इस देश में तो ये हमारी जिम्मेदारी है, शिक्षा, स्वास्थ्य।
सड़क और सड़क, पानी, ये सरकार की व्यवस्था है। इसमें कहीं भी किसी किसान को, मजदूर को, नौकरीशुदा पेशे वाले आदमी को अपना पैसा न लगाना पड़े, सरकार इतनी आत्मनिर्भर इनको बनावे।
जी, अब आप अपने क्षेत्र के लोगों को क्या कहना चाहेंगे, जिला पंचायत के प्रत्याशी हैं?
मैं चाह मैं यही कहूँगा कि आप लोग मुझे अपना मत दें और आप जहां भी मेरा प्रयोग करना चाहते हो आपके साथ कंधे से कंधा मिला के चलूँगा और जहां भी आवश्यकता पड़ेगी। और इसके बाद मेरा विजन है कि मुझे इस चुनाव में आप विजयी बनाइए, इसके बाद मैं फिर जिला पंचायत अगर जीतता हूं तो मैं चुनाव नहीं लड़ूंगा, फिर मेरा सामर्थ्य डेवलप होगा और मैं उस विधान सभा के का सदस्य बनना चाहता हूं। मेरी लड़ाई लंबी है।
जी। जी, जैसे कि आपने सुना, इनकी सोच बहुत अच्छी है, लोगों की सहायता करना चाहते हैं और नेता की कैसी होनी चाहिए जो लोगों की सेवा करे और नेता की कर्म हुई है उसे भी नेता कहा जाता है जो लोगों की सेवा में हर वक्त अपनी समय गंवाता रहे। तो मिलते हैं फिर एक नई जानकारी और नए व्यक्ति के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।
ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलते हैं फिर एक नई वीडियो नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।